अयोध्या में अखाड़ों के लिए राम क्या हैं और राम भक्ति क्या है वो हम बात कर रहे हैं। और देखिए जूना अखाड़ा जो है वहां पर लिखा है कि श्री राम जन्मभूमि मुक्ति स्वर्ग में प्राण न्यौछावर करने वाले समस्त कार्य सेवक वीर महावीर राजा महाराजा जमींदार साधु संत नागा राम भक्त धार्मिक जनों के सदगति हेतु, ये शब्द आप ध्यान दीजिएगा, सदगति हेतु विविध कार्यक्रम, यानी कि राम मंदिर की खुशी है लेकिन जिन्होंने इस आंदोलन में अपने प्राणों की आहुति दी उन्हें भी अखाड़े भूल नहीं रहे हैं। और जूना अखाड़े में हम इसलिए ये बात खास हो जाती है क्योंकि आमतौर पर माना जाता है कि जो शैव अखाड़े भगवान शिव की पूजा करते हैं और आध्यात्मिक के इतिहास में आप जाएं तो शैव और वैष्णवों का जो आपसी हम कहें विचारों की मत भिन्नता की कई बातें सामने आती हैं। श्री महंत प्रेमगिरी जी महाराज हमारे साथ हैं। महाराज जी, अखाड़ों के लिए राम की हम बात कर रहे हैं, लेकिन जूना अखाड़ा जो शैव अखाड़ा है उसके लिए राम क्या है?
मैं श्रीपंत दसनाम जूना अखाड़े का राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमंत प्रेमगिरी, हमारे बाएं तरफ बैठे हुए जूना अखाड़े के मंत्री श्रीमंत महेशपुरी जी और उज्जैन के थानापति हमारे शनिश्चर भारती और जो अभी सारी व्यवस्थाओं को अंजाम दे रहे जूना अखाड़े के मुख्य संरक्षक अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के महामंत्री श्रीमंत हरिगिरी जी सारे उपस्थित हैं। जो आपने प्रश्न किया, सबसे पहले मैं राम के बारे में बता दूं कि राम की क्या महिमा है। राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तुतातुल्यम श्री राम नाम बरानने। राम की अगाध महिमा है। आपने कहा आप शैव उपासक हैं। हमारे भगवान शिव जो शैव मत है उसमें सन्यासी संत आते हैं जो शैव की पूजा करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी यहाँ बात क्या है, असली राम के भक्त हम ही हैं। शैव के ही हम राम को भक्त मानते हैं, क्योंकि हमारे जो इष्ट हैं वो स्वयं भगवान शिव हैं और शिव स्वयं भगवान राम को अपना आराध्य देव मानते हैं। तो जब हमारे इष्ट भगवान राम को आराध्य देव मानते हैं तो असली भक्त सेवक जो मेरे कोई हैं तो भगवान श्री राम हैं। और जो वैष्णव संत हैं वो उनके जो परम ब्रह्म परमात्मा राम जी हैं वो भगवान शिव को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं। तो असली अगर राम के उपासक जो हैं वो असली अगर किसी के भक्त हैं तो शिव जी के हैं, और सन्यासी के अगर कोई भक्त हैं तो राम के हैं। क्योंकि जब राम जी अयोध्या से जब लंका पर विजय प्राप्त करने के लिए गए थे तो उन्होंने अपने इष्ट की सबसे पहले पूजा की, उनसे आशीर्वाद लिया कि मैं ऐसे दिग दिगांतर जो जिसके चलने से पृथ्वी हिलती थी ऐसे रावण पर मैं विजय प्राप्त करने जा रहा हूं, तो महाराज आपका आशीर्वाद जरूर है। तो भगवान शिव जी ने, शिव जी की वहां पर राम जी ने वहां लिंग स्थापना की और वो आज से उनके नाम से ही भगवान राम ने रखा है, अपने नाम से उसको नाम दिया है रामेश्वर महादेव।
लिंग थाप विधिवत कर पूजा, शिव समान मुई और न दूजा। भगवान राम स्वयं कह रहे हैं कि मेरे को शिव के समान और दूसरा कोई है नहीं, और भगवान शिव कहते हैं कि राम के अलावा मेरा कोई दूसरा है ही नहीं। एक बार भगवान आकाश मार्ग से विचरण कर रहे थे, शिव जी भगवान, उनके साथ में पार्वती थी। भगवान राम मर्यादा लीला कर रहे थे, मनुष्य लीला कर रहे थे। उन्होंने उनको आकाश मार्ग से प्रणाम किया तो उनकी पत्नी पार्वती को शक हो गई कि महाराज ये तो साधारण पुरुष को, बोले नहीं मेरे आराध्य राम हैं और स्वयं पूर्ण परमात्मा का अवतार हुआ। तो असली अगर राम का कोई भक्त है तो शैव्य सन्यासी है, और अगर असली कोई शिवजी का भक्त है तो वैष्णव राम भगवान है। इनमें कोई भेद नहीं है, एक दूसरे के पूरक हैं और एक दूसरे को समान दर्जा दिया हुआ है। कोई फर्क ना राम में कोई फर्क है और ना कोई शिव जी में फर्क है। एक दूसरे की सारे लोग पूजा करते हैं। तो हम तो अपना मान के यहाँ अयोध्या की पावन धरती में भगवान राम के 22 तारीख के जो वहाँ पर उनका प्राण प्रतिष्ठा होगी, वहाँ पर हम हर रोज आस हैं, हम लोग सभी प्रसन्न हैं। जूना अखाड़ा 1 तारीख से हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं और सारा उनके पूजा पाठ में हम लोग यहाँ रामायण का पाठ रखा, शिव पुराण का पाठ रखा, देवी भागवत का पाठ रखा, हवन पूजन हो रहा है। सारे संत जी आते हैं, नागेश्वर का दर्शन करते हैं, राम घाट पौड़ी पे सरयू महारानी का पूजा पाठ करके, यानी सारे इतने प्रसन्न हैं कि ये पता नहीं कितने सालों के बाद, लोग कहते हैं कि जल्दी क्या, अरे 495 साल से भगवान राम का आराध्य देव का समय पास कर रहे थे कि कब भगवान का ऐसा समय आए। कई शंकराचार्य बोले इतनी जल्दी क्या हो गई? अरे जल्दी तो एक पल भी बहुत जीवन का वो होता है, एक पल भी हमको मिल जाए तो जो कार्य हो रहा भगवान का बहुत अच्छा हो रहा। और सभी साधु संत तो सारे लोग सब प्रसन्न हैं, और जो नहीं प्रसन्न हैं समझ लेना, तुलसीदास जी ने एक कवित्व लिखा है, उसमें कहा है जो राम से विरोध करे, जो राम को ना माने, वो एक शत्रु के बराबर नहीं, वो करोड़ों शत्रुओं का बराबर उसको मान लेना चाहिए और उसका त्याग कर देना चाहिए। चाहे कोई भी हो, चाहे माता हो, पिता हो, भाई हो, बंधु हो, गुरु क्यों ना हो, क्योंकि तुलसीदास जी ने कहा है जाके प्रिय न राम वैदेही, तज है ताए कोटि बैरी सम यद्यपि परम सनेही, तजो पिता प्रहलाद। प्रहलाद ने अपने पिता हिरण्यकश्यप का त्याग कर दिया। भरत महातारी, भरत ने अपनी माँ कैकेयी का परित्याग कर दिया। और बंधु विभीषण ने अपने भाई रावण का परित्याग कर दिया। और अंत तो गत्वा क्या कहें, सबसे बड़ा संसार में गुरु से बड़ा कोई नहीं, लेकिन राजा बलि ने अपने गुरु का भी तिरस्कार कर दिया था, क्योंकि जो राम का विरोध कर रहा था। इसलिए जो राम का विरोध करे वो हमारा कुछ भी नहीं, हमारा ये समझना शास्त्र से कहते हैं उसको एक शत्रु करोड़ों शत्रु के बराबर त्याग कर दे।
तो यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो यहाँ के वैष्णव संत हैं वो असल में शिव भक्त हैं और जो शैव संत हैं वो असल में राम भक्त हैं।
राम भक्त हैं, जो वैष्णव संत हैं उनके आराध्य देव राम शिव जी के भक्त हैं, क्योंकि प्रमाण है।
उन्होंने जब लंका पर विजय प्राप्त करने गए तो शिव जी की स्थापना की और आज वही शिव जी रामेश्वर नाम के नाम से जो 12 ज्योतिर्लिंग में आता है, रामेश्वरम के नाम से कहा जाता है। तो इसलिए हम जो लोग हैं परम, अगर कोई किसी को मानते तो भगवान राम को मानते। हमारे राम हमारे इष्ट के गुरु हैं, हमारे सब कुछ राम ही है। जो हमारे प्राण भी हमारे राम हैं, शरीर भी हमारा राम है, राममय हमारा सब जीवन है।
महाराज जी बताएं कि जब अब आप लोग अयोध्या में मौजूद हैं तो जूना अखाड़ा किस तरीके से राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से पहले किस तरीके से आपका पूजन भजन चल रहा है, विशेष कार्यक्रम क्या है?
के उपलक्ष्य में हम रोज तो जो भी हमारे साधु संत आते हैं, सर्वप्रथम हम भगवान नागेश्वर का नागेश्वर क्षेत्र में यहाँ विराजमान, वहाँ जाते हैं, दर्शन करते हैं, पूजा पाठ, सरजू महारानी का पूजा पाठ करते हैं, तर्पण करते हैं। जो शहीद हो चुके हैं उनकी आत्मा को शांति हो, उन्होंने इतना, उनके बदौलत आज हम राम की भव्य प्राण प्रतिष्ठा पहुँच रहे। अगर वो लोग शहीद ना होते, वो लोग कुर्बानी ना दिए होते, तो सबसे पहले तो मैं जस उनको दे रहा हूँ जिन्होंने अपनी जान की बाजी लगा, जान गंवा दी, कुर्बान हो गए। उनकी आज बदौलत हम लोग भगवान राम की प्रतिष्ठा देख रहे हैं। तो हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं। बाकी जैसे उन्होंने निमंत्रण दिया है राम मंदिर के पदाधिकारियों ने, उसी रूप से हम उसमें पहुंचेंगे और वहाँ पर जो व्यवस्था होगी उसको हम लोग स्वीकार करेंगे।
महाराज जी, हम ये तो बात कर ही रहे हैं कि जूना अखाड़ा कैसे राम भक्ति में डूबा हुआ है। थोड़ा अखाड़े के बारे में बताएं कि जो अखाड़ा है किस तरीके से इसकी परंपरा चली आ रही है, कौन कौन से महत्वपूर्ण पद है, पूरा कैसे सबसे बड़ा अखाड़ा क्यों बना है?
ऐसा है, जब हमारे 2500 वर्ष पुरानी प्राचीन परंपरा में आदि जगत गुरु शंकराचार्य जी का प्रादुर्भाव हुआ, और ये कहते हैं कि शंकराचार्य जी कौन थे? शंकराचार्य जी स्वयं भगवान शिव के ही रूप में प्रकट हुए थे। शंकरम शंकराचार्यम केशवम बादरायणम सूत्रभाष्य कृतो वंदे भगवंतो पुनः पुनः। उन्होंने कालड़ी में, केरल में एक ब्राह्मण परिवार में जन्म लिया, जिनके पिताजी का शिवगुरु और माताजी का विशिष्टा देवी था। पिताजी का बहुत समय पहले काल, उनका काल कलवित शरीर हो गया, माताजी अकेली बची थी। उन्होंने माताजी का बड़ा लंबा इतिहास है, माताजी की आज्ञा लेकर के उन्होंने संन्यास दीक्षा ओमकारेश्वर में गौड़ गोविंदाचार्य जी हमारे आचार्य गुरु विरा, उनसे दीक्षा ली और दीक्षा ले के बाद उन्होंने सनातन धर्म का प्रचार प्रसार के दिग्विजय यात्रा निकाली। दिग्विजय यात्रा जब निकाली तो उन्होंने आगे बढ़ाई, तो उन्होंने विचार किया, मंथन किया कि हम शत्रुओं पर कैसे विजय प्राप्त करेंगे, क्योंकि एक रास्ते से तो हम नहीं पार पाएंगे, ना हम विजय प्राप्त। इसलिए उन्होंने बैठ करके मंथन किया तो उन्होंने कहा किसी पर विजय प्राप्त करने के लिए दो वस्तुएं जरूरी हैं, दो वस्तुएं अनिवार्य हैं। वो क्या हैं?
पहला हमारे धर्म में शास्त्र को कहते हैं कि हमारे यहाँ पहले समझाते हैं, बुझाते हैं, बहुत प्रेरणा करते हैं। राम जब अयोध्या में गए तो कई बार रावण को समझाने, एक बार हनुमान जी को भेजा, अंगद को भेजा। जब कोई नहीं मानता है तब उसके साथ उसी का रूप अपनाते हैं। तो हमारे यहाँ पहले शास्त्रों में है। तो शंकराचार्य जी ने कहा मैं इतना विद्वान हूँ, बहुत जल्दी उन्होंने सारे शास्त्रों का अध्ययन कर लिया और सब पारंगत हो गए। तो जो आगे बढ़े तो उन्होंने कहा एक ऐसा नीच पुरुष, दुष्ट, अनपढ़ मिल गया गंवार। तो बोले वो तो समझने को तैयार नहीं। तब उन्होंने आगे बैठ करके कहा कि नहीं, हमें दूसरी वस्तु भी जरूरी है। पहला उनके पास शास्त्र था और उन्होंने उस शास्त्र से डंडा जब हटाया तो रह गया शस्त्र। तो अगर किसी पर विजय प्राप्त करनी है तो दो हथियार चाहिए, शास्त्र और शस्त्र। पहला शास्त्र, दूसरा शस्त्र। तो शस्त्र उठाने के लिए उन्होंने अखाड़ों का निर्माण किया, 10 नामी सन्यासी तैयार किए, उन्होंने उनको शिक्षा दीक्षा दी और वो उनके साथ चले। तो सबसे पहले जूना यानी पुराना, जो जूना है उसको पुराने अखाड़े की नियुक्ति की और साधु संत 10 नामी सन्यासी तैयार करके वो अपने साथ लिए और फिर उन्होंने दिग्विजय यात्रा आगे निकाली। जहाँ जैसी जरूरत पड़ती गई वहाँ ऐसे अखाड़ों का निर्माण होता चला।
जूना अखाड़े में पदों का क्या क्रम है, कौन सा उच्च है, किसका क्या जिम्मेदारी होती है, कैसे व्यवस्था चलती है?
हमारे यहाँ सबसे बड़ा पद होता आचार्य गुरु का, वो सबको दीक्षा देता है। जब कुंभ मेला आता है तो आचार्य गुरु होता है। इसमें वर्तमान में हमारे जूना पीठाधीश्वर आचार्य स्वामी अवधेशानंद गिरी जी है। उसके बाद जो है हमारे यहाँ अखाड़ों में उन्हीं के शिष्य रूप में स्वीकार करते हैं, जिसको हम लोग महामंडलेश्वर कहते हैं। वो महामंडलेश्वर उनके नीचे आते हैं। वो धर्म प्रचार, इनका केवल मकसद होता है धर्म प्रचार, सनातन धर्म का प्रचार। उसके बाद फिर ही मेरा अखाड़े की व्यवस्था आती है, जिसमें सबसे पहले जूना अखाड़े का पद होता संरक्षक, उसके बाद वो अध्यक्ष, फिर उसके बाद मंत्री, महामंत्री, उपाध्यक्ष, प्रवक्ता, फिर मंत्री, श्रीमान थानापति, फिर थानापति महंत, फिर उसके बाद अष्टकौशल महंत, रमता पंच के श्रीमान, फिर नागा सन्यासी, फिर मोहर छाप के महंत, यानी अनेक इसमें व्यवस्था दी गई है। जो जिस योग्य है उसको व्यवस्था सौंपी जाती है। एक हमारी कार्यकारिणी 6 साल 3 साल में बदलती है, जिसमें हमारे 17 मेंबर, अभी तो 24 मेंबर हो गए, पहले 17 थे, अभी 24 मेंबरों में 6 साल में हमारे कुछ बदलते हैं और कुछ 6, 4, 8 सदस्य हमारे जो है 3 साल में बदलते। आइए महामंत्री जी इधर भैया।
जितने पद महाराज जी आपने बताए, इनमें शस्त्र वाले कौन है और शास्त्र वाले कौन है?
सारे शस्त्र से ही सुसज्जित रहते हैं, व्यवस्था उनकी कार्य क्षेत्र अलग होता है। हम लोग अगुवाई करते हैं उसमें और नागा फौज हमारी पीछे चलती है। तो सबसे पहले हमको ही वो ट्रेनिंग दी जाती है धर्म की रक्षा के लिए। फिर हमारा जो है वही छोटे पद से बढ़ते, नागा सन्यासी से बढ़ते बढ़ते वो अनेकों पदों पर जैसे जैसे अनुभव होता चला जा रहा वैसे वैसे उनको उपाधियां मिलती जाती हैं। और उसके बाद हमारा छोटा जो नागा सन्यासी है वो पूर्ण रूप से हमारा जो है इस धर्म की रक्षा के लिए तत्पर थे। इस कार्यक्रम में हमारे जूना अखाड़े अछूता नहीं, इस कार्यक्रम में Ram Janmabhoomi में मुक्ति के लिए सबसे बड़े हमारे इस अगर कोई थे तो वामदेव जी महाराज थे। उन्होंने इसका जो है वो किया, सब संतों को जोड़ा, विश्व हिंदू पर RSS सबको जोड़ के सब समन्वय होके ये आगे बढ़ते रहे। जैसे अखाड़े में वामदेव गिरि जी महाराज और नाथों में दिग्विजयनाथ जी और अभी योगी जी के गुरु अभयनाथ जी, वैष्णवों में रामचंद्र परमहंस जी, अभय राम जी।
जूना अखाड़े के संत थे वामदेव जी।
तो इस तरह से सारे समाज में कोई न कोई आगे बढ़ चढ़ के, जैसे विश्व हिंदू
वामदेव जी के बारे में थोड़ा बताएं कि क्या उनकी भूमिका रही थी।
वामदेव जी ने जितनी ये जो हमारी समिति संत समिति बनाई, उनके हजारों चेले थे। पूरे भारतवर्ष में संत समिति का अगर कोई निर्माण किया तो उन्होंने किया। और जितना विश्व हिंदू परिषद और जो भी सबको जोड़ा, जितने लोगों को जोड़ा, वो वामदेव जी महाराज के अनेकों लाखों शिष्य जो थे, जो इस भूमिका में, चाहे वो विश्व हिंदू से संबंधित हो, चाहे RSS से संबंधित हो, चाहे हमारे नाथ जी संप्रदाय, यानी मार्गदर्शक वामदेव जी का ही मिला, चाहे डालमिया जी हो, चाहे कोई भी हो, मुख्य जो है, चाहे अशोक सिंघल जी हो, सारे लोग वामदेव जी को मानते थे। और वामदेव जी ने ही सारी ये संगठन को एकत्र करके और इस मुहिम को आगे बढ़ाया था।
तो देखिए, अयोध्या में हैं हम और जब अखाड़ों के राम की जी उसमें करेंगे, अखाड़ों के राम, जब अयोध्या में अखाड़ों की राम की हम बात करते हैं तो वैष्णवों में बात करें तो अभिराम दास जी का नाम आता है, नाथ में जाए तो दिग्विजय जी का नाम आता है, दिग्विजय नाथ, अवैधनाथ। लेकिन जब जूना अखाड़े में आते हैं तो यहाँ पर वामदेव जी का नाम आता है कि किस तरीके से जब राम मंदिर का आंदोलन चला तो जूना अखाड़े की जो भूमिका थी बड़े स्तर पर वामदेव जी ने निभाई। और आज जी वामदेव जी महाराज, और जिस तरीके से आज अब प्राण प्रतिष्ठा का वक्त आया है तो जूना अखाड़े में उसकी खुशी तो है, तमाम जो धार्मिक अनुष्ठान है वो चल रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ जो लोग इस आंदोलन में शहीद हुए उनकी सद्गति के लिए भी अनुष्ठानों का क्रम जारी है। सुनील के साथ अवधेश, ABP news, Ayodhya.